आप हम लोग टेन लेसन का MCQ लेंगे। चलिए एक एक करके देखते हैं कौन कौन सा MCQ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला इसमें क्वेश्चन लेते हैं हम, देखिए क्या दिया हुआ है, where should an object be place in front of a convex lens to get real image of the size of the object. Object के साइज के बराबर रियल इमेज बनने के लिए वस्तु को हम लोग ऑब्जेक्ट को, बीम को हम लोग कहाँ रखना होगा, at twice the focal length, मतलब सी पर। जो दो नंबर ऑप्शन दिया हुआ करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। Which of the following lenses would be prefer to use while reading very small letter. बहुत छोटे छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए हम लोग कौन सा लेंस का प्रयोग करते हैं? ऐसे तो हम लोग कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग करते हैं, बहुत नज़दीक ले जाने से बड़ा प्रतिबिंब बनता है, लेकिन यहाँ तो दो दिया है कॉन्वेक्स लेंस। एक कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ लेकिन पचास है, एक कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ पाँच है। तो जिसका फोकल लेंथ कम होता है तो उसका पावर अधिक होता है, तो इसका मतलब ये दो नंबर जो ऑप्शन जो है करेक्ट।
क्या दिया है देखिए, no matter how far you stand from a mirror your image appears erect the mirror is likely to be. मतलब यदि कहीं भी, भी खड़ा हो तो जो इमेज है ना वो हमेशा सीधा बनेगा। तो मिरर जो है क्या हो सकता है, प्लेन मिरर भी हो सकता है, तो यहाँ प्लेन मिरर दिया भी करेक्ट है। कनकेव, कनकेव में तो नहीं, पोजीशन के अनुसार जो है इमेज बनता है ये। कॉन्वेक्स, कन्वेक्स में, कन्वेक्स मिरर में जो है हमेशा वर्चुअल में इरेक्ट बनता है, ये भी हमेशा सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ऑप्शन क्या दिया हुआ है करेक्ट। ये देखिए डी आइदर प्लेन और कन्वेक्स, मतलब प्लेन और कन्वेक्स दोनों ही होगा, दोनों में हमेशा जो है इरेक्ट इमेज बनता है। तो डी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट।
एक्सरसाइज हर एक चैप्टर के एक्सरसाइज में MCQ दिए हुए हैं, उसको भी आप अच्छी तरह से देख लेंगे। उसमें भी हम 20 मार्क्स में से 10 मार्क्स का लगभग जो है आपका उस एक्सरसाइज में दिए हुए MCQ उसको पूछे जा सकते हैं। देखिए पहला नंबर जो हम लोग का MCQ दिया हुआ है एक्सरसाइज में 10 लेसन में, which one of the following material can not be use to make lens. Lens बनाने में कौन सा यूज नहीं होता है, जो ट्रांसपेरेंट नहीं होता है वो, तो क्ले जो है ना ट्रांसपेरेंट नहीं होता है, तो इसका लेंस बनाने में यूज नहीं होता है। दो नंबर ऑप्शन में देखिए क्या है, the image form by concave mirror is observe to virtual erect and larger than the object, where should be the position of the object. देखिए इरेक्ट भी बनेगा, लार्जर भी बनना चाहिए, तो ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेंगे, between the pole of the mirror and its principal focus. तो हमेशा जो इमेज वर्चुअल बनता है और वस्तु के आकार से बड़ा बनता है, तो डी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन में क्या दिया है, where should an object be place in front of a convex lens to get real image of the size of the object. Object का साइज के बराबर जो है इमेज बनना चाहिए, तो ट्वाइस द फोकल लेंथ, इसको ट्वाइस द फोकल लेंथ में ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो हमेशा जो है इमेज जो है ऑब्जेक्ट के आकार का बराबर बनेगा। इसके बाद दे रही है हमें चार नंबर में क्या दिया है, spherical mirror and a thin spherical lens, दोनों है, मिरर भी है लेंस भी है। Have each of focal length, दोनों का जो फोकल लेंथ है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है। The mirror and the lens are likely to be both concave. क्यों कनकेव? क्योंकि माइनस है, लेंस जो है ना कनकेव मिरर हो या कनकेव लेंस हो, दोनों में ही फोकल लेंथ माइनस होता है, तो वन नंबर ऑप्शन ही करेक्ट होगा।